हे गाइस, मैं हूं गौतम और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज हम करने वाले हैं चार्जिंग स्पीड टेस्ट चार फ़ोन्स के बीच में, जो आपको वीडियो के टाइटल से पता चल ही गया होगा। लास्ट टाइम बैटरी ड्रेन वाले वीडियो में काफ़ी सारे भाई लोग नाराज़ हो गए थे क्योंकि फ़ोन्स कुछ ज़्यादा टाइम ले रहे थे चार्ज होने में। बट ये मैंने क्लियरली बोला भी था कि जो रूम टेम्परेचर था वो थोड़ा ज़्यादा था नॉर्मल से, और जब फ़ोन का टेम्परेचर एक लिमिट से ऊपर हो जाता है तो चार्जिंग की स्पीड ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। एनीवेज, आज हम करेंगे चार्जिंग स्पीड टेस्ट एक कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में। तो जो रूम का टेम्परेचर है वो रहेगा 28 डिग्रीज़ के आसपास, ताकि कोई भी फ़ोन ओवरहीट ना हो। एक बार मैं आपको सारे चार्जर्स भी दिखा देता हूँ। तो Redmi K20 Pro पे हमें मिलती है 4000 मिली एम्प आवर्स की बैटरी, और K20 Pro support करता है मैक्स 27 वॉट का चार्जर, और मैं K20 Pro को चार्ज भी करूँगा Xiaomi के 27 वॉट वाले चार्जर से। OnePlus Nord की बैटरी कैपेसिटी है 4115 मिली एम्प आवर्स और ये सपोर्ट करता है मैक्स 30 वॉट का चार्जर। Nord के साथ बॉक्स में ही हमें मिलता है 30 वॉट वाला charger. Galaxy S20 Ultra support करता है मैक्स 45 वॉट का चार्जर, और S20 Ultra की बैटरी कैपेसिटी है 5000 मिली एम्प आवर्स, और मैं S20 Ultra को चार्ज करूंगा 45 वॉट वाले सैमसंग के चार्जर से। और फाइनली realme x2 Pro के साथ मिलता है 50 वॉट वाला चार्जर, और X2 Pro की बैटरी कैपेसिटी है 4000 मिली एम्प आवर्स। तो realme x2 Pro support करता है सबसे ज़्यादा वॉट्स वाला चार्जर और Redmi K20 Pro सबसे कम। मैंने सारे फ़ोन्स अलग अलग टेस्ट करे हैं ताकि ये ना हो कि कोई एक चार्जर ज़्यादा पावर खींच ले। अलग अलग टेस्ट करने में अराउंड चार घंटे की मेहनत लगी थी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो गाइज लाइक और शेयर ज़रूर कर देना प्लीज़। तो अब बैटरी चार्जिंग स्पीड टेस्ट शुरू करते हैं। एक मिनट के बाद मैं सभी फ़ोन्स को ऑन कर दूंगा और फिर रेगुलर इंटरवल्स पे हम सबकी बैटरी चेक करेंगे। तो गाइज एक मिनट से ऊपर हो गया है और सारे फ़ोन्स ऑन कर दिए हैं। Redmi K20 Pro है चार परसेंट पे, S20 Ultra भी है चार परसेंट पे, Nord है तीन परसेंट पे और realme x2 Pro है छः परसेंट पे। तो गाइज दस मिनट हो गए हैं और Galaxy S20 Ultra पे टेम्परेचर है चालीस डिग्रीज, Nord पे टेम्परेचर है चौंतीस डिग्रीज, K20 Pro पे टेम्परेचर है सैंतीस डिग्रीज और X2 Pro पे टेम्परेचर है चौंतीस डिग्रीज। Redmi K20 Pro पे बैटरी है अठारह percent, Galaxy S20 Ultra पे बैटरी है इक्कीस परसेंट, Nord पे भी बैटरी है इक्कीस परसेंट और भाई यहाँ पे तो तबाही मची हुई है। Realme x2 Pro पे बैटरी है इकतालीस परसेंट, फोर्टी वन परसेंट सिर्फ दस मिनट में, जो कि कमाल है। और कमाल इसलिए है क्योंकि बैटरी तो तेज़ी से चार्ज हो ही रही है, बट टेम्परेचर भी फ़ोन का कंट्रोल में है। और भाई मैंने ये फ़ोन अपने खुद के पैसों से ख़रीदा है, किसी भी कंपनी ने मुझे इनमें से कोई भी फ़ोन नहीं भेजा है। तो ये मत बोलना कि मैं किसी पर्टिकुलर फ़ोन की तारीफ़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को फ़ोन फ्री में मिला है। जो सच है वही मैं आपको दिखा रहा हूँ और जहाँ तारीफ़ बनती है वहाँ मैं करूँगा।
तो सुपर वूक चार्जिंग तो काफ़ी ज़्यादा कमाल है, एकदम दिमाग धमाका हो चुका है मेरा तो। खुद ही आप देख लो कितनी पागलों की तरह फ़ोन चार्ज हो रहा है और फ़ोन बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा है, जो कि अमेजिंग है। इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट बैटरी पे क्या होगा वो तो बाद में ही पता चलेगा, बट अभी देखने में काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो गाइस 20 मिनट हो गए हैं और S20 Ultra पे टेम्परेचर है उनतालीस डिग्रीज, नॉर्ड पे टेम्परेचर है 35 डिग्रीज, realme x2 Pro पे भी टेम्परेचर है 35 डिग्रीज और Redmi K20 Pro पे टेम्परेचर है 37 डिग्रीज। नॉर्ड और realme x2 Pro पे टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ गया है, वहीं S20 Ultra पे एक डिग्री टेम्परेचर कम हुआ है और K20 Pro पे टेम्परेचर पहले जितना ही है। और जो बैटरी है वो है Redmi K20 Pro पे 35 परसेंट, S20 Ultra पे अड़तीस परसेंट, नॉर्ड पे तैंतालीस परसेंट और realme x2 Pro पे छिहत्तर परसेंट। तो realme x2 Pro तो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, नॉर्ड ने S20 Ultra को पीछे छोड़ दिया है, K20 Pro same speed से चलते हुए सबसे पीछे है। तो गाइस आधा घंटा हो गया है battery charging speed test को और K20 Pro पे टेम्परेचर सेम ही है सैंतीस डिग्रीज पे, S20 Ultra पे भी टेम्परेचर है सैंतीस डिग्रीज, नॉर्ड पे टेम्परेचर है छत्तीस डिग्रीज। Redmi K20 Pro पे बैटरी है इक्यावन परसेंट, S20 Ultra पे बैटरी है तिरपन परसेंट, नॉर्ड पे बैटरी है तिरसठ परसेंट और realme x2 Pro पे बैटरी है अठानवे परसेंट। तो गाइज़ मैं X2 Pro पे टेम्परेचर चेक करना भूल गया था, तो अभी देख लेते हैं। और X2 Pro का टेम्परेचर अभी भी चौंतीस डिग्रीज ही है, जो कि एकदम माइंड ब्लोइंग है। तो guys realme x2 Pro पूरा चार्ज हो गया है सिर्फ और सिर्फ बत्तीस मिनट्स में। Realme claim करता है तैंतीस मिनट और यहाँ तो बत्तीस मिनट में ही हो गया है पूरा कमाल। जैसे मैंने पहले कहा था, दिमाग धमाका। तो realme x2 Pro आ गया है फर्स्ट और ये सही में बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। तो गाइस चालीस मिनट हो गए हैं और रेस में अभी बरकरार है Redmi K20 Pro, S20 Ultra और OnePlus Nord। तो Redmi K20 Pro का टेम्परेचर है अड़तीस डिग्रीज, S20 Ultra का टेम्परेचर भी है अड़तीस डिग्रीज और Nord का टेम्परेचर है चौंतीस डिग्रीज। तो दोनों K20 Pro और S20 Ultra पे टेम्परेचर बढ़ गया है, जबकि Nord पे टेम्परेचर कम हो गया है। Redmi K20 Pro पे बैटरी है सड़सठ परसेंट, S20 Ultra पे बैटरी है बहत्तर परसेंट और Nord पे बैटरी है इक्यासी परसेंट। S20 Ultra और Redmi K20 Pro में थोड़ा गैप बढ़ गया है, जिसका मतलब Redmi K20 Pro पे चार्जिंग स्पीड कम हो गई है। तो गाइस पचास मिनट हो गए हैं और Redmi K20 Pro पे टेम्परेचर है सैंतीस डिग्रीज, S20 Ultra पे टेम्परेचर है पैंतीस डिग्रीज और Nord पे टेम्परेचर है तैंतीस डिग्रीज। Redmi K20 Pro पे बैटरी है अस्सी परसेंट, S20 Ultra पे बैटरी है छियासी परसेंट और Nord पे बैटरी है चौरानवे परसेंट। तो नॉर्ड पे बैटरी पूरी चार्ज होने ही वाली है, चार्जिंग थोड़ी स्लो हो गई है जिस वजह से टेम्परेचर काफ़ी कम हो गया है। तो गाइज नॉर्ड पूरा चार्ज हो गया अठावन मिनट में। तो नॉर्ड आता है दूसरे नंबर पे इस चार्जिंग टेस्ट में।
तो गाइस एक घंटा हो गया है बैटरी चार्जिंग टेस्ट को। S20 Ultra का टेम्परेचर है 36 डिग्रीज, जबकि Redmi K20 Pro का टेम्परेचर है 33 डिग्रीज। S20 Ultra पे बैटरी है तिरानवे परसेंट, जबकि Redmi K20 Pro पे बैटरी है नवासी परसेंट। तो गाइस सत्तर मिनट्स पे S20 Ultra पूरा चार्ज हो गया है और टेम्परेचर दोनों ही फ़ोन्स पे एक एक डिग्री कम भी हो गया है। Redmi K20 Pro पे बैटरी है चौरानवे परसेंट। तो फाइनली Redmi K20 Pro पूरा चार्ज हुआ है एक घंटा और अट्ठाईस मिनट्स में, जो कि होते हैं अट्ठासी मिनट्स। तो गाइज़ ये रहे final results. Realme x2 Pro पे सुपर वूक चार्जिंग तो बहुत ही तेज़ है और सबसे बेस्ट बात है कि फ़ोन हीट भी नहीं होता चार्ज करते टाइम। इसका बैटरी ड्रेन टेस्ट करना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा वैसे, और अगर आप चाहते हो कि मैं realme x2 Pro और OnePlus Nord का बैटरी टेस्ट करूं तो बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में। सेकंड नंबर पे आया है Nord, और Nord पे भी टेम्परेचर काफ़ी हद तक मेंटेन्ड ही था चार्जिंग के टाइम। थर्ड है S20 Ultra, और ये फ़ोन तो थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है। 45 वॉट की चार्जर के साथ भी ये थर्ड आया है और फ़ोन अच्छा खासा गर्म भी हो रहा था चार्जिंग के टाइम। और लास्ट में है Redmi K20 Pro, तो 27 वॉट की चार्जिंग अगर कंपेयर करें Nord से तो काफ़ी स्लो है। Redmi K20 Pro पे बैटरी Nord से 100 मिली एम्पार्स कम है, तब भी ऑलमोस्ट 35% ज़्यादा टाइम लिया है Redmi K20 Pro ने Nord के मुकाबले में। तो गाइस बस यही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसी ही वीडियोस बनाता रहूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and do take good care of yourself and your family. See you in the next video.